तो ये वीडियो होने वाली Apple के event WWDC की समरी जिसमें Apple के जितने भी product launch किये गए उन सभी के बारे बता जाएगा तो सबसे पहले शुरू करते हैं इस product से Vision Pro Vision Pro एक AR adset की तरह है बट with advanced features जैसे कि आप सब कुछ control कर पाओगे eyes moment की आलप से और end और voice की आलप से जैसे की limited display की वजैसे limited content आप यूज कर सकते थे सभी चीज़े ऐसे लगेंगी जैसे रियल लाइब में fallout हो रही हो Vision Pro के आलप से आप games खेल सकते हो sports और movies देख सकते हो जैसे रियल लाइब में connect होते हैं क्योंकि इसमें सारी चीज़े ऐसी होती जैसे की रियल लाइब में होती है अपने friends के साथ connect हो सकते हो भाइशन कुछ ज्यादा नहीं हो गया ही मतलब कुछ भी इसका concept से मेटा से मिलता जूदता है फरक यह है यह जो की advanced features के साथ आएगा मेटा से ज्यादा advanced features इसमें देखने को मिलेंगे इसकी price range 3499 डोलर जो की Indian रुपी में convert करें तो 3 लाख रुपे के आसपास होंगी मुझे comment में जुरूर बताना इजन परो का कौन सा feature आपको सबसे best लगा अब बात करते है Macbook Air की यह जो की 15 इंचिज की display के साथ आएगा जिसकी thickness 11.5 mm होगी इसकी वज़े से यह world thinest laptop बन जाता है बात करें इसके weight की यह जो की आएगा 3.3 pounds के साथ यानि की 1.5 kg का weight होगा यह जो की 4 different color में आएगा डिस्पले की बात करें 5 mm thin bezels, 500 nits brightness and 1 billion color production capabilities देखने को मिलेंगे camera resolution 1080p के साथ आएगा with 3 mics इस बार Mac Air में 6 speakers देखने को मिलेंगे high end performance के लिए इस बार M2 chip के साथ आएगा जिसमें 8 cores का CPU and 10 core का GPU देखने को मिलेगा and 16 core का neural engine इपल कलेम कर रहागी इसकी battery life up to 18 server होगी यह Macbook fanless design के साथ आएगा जो कि silently work करेगा और इसकी price range 1219 dollar होगी जो कि Indian rupees में 1 lakh something है और टेक्सी जाएड होने के बाद price range साथ बढ़ सकती है next product है Mac Studio Mac Studio की बार 2 new chip के साथ आएगा first है M2 Max chip और second है M2 Ultra chip तो सबसे पहले बात करते M2 Max chip की यह product 25% ज्यादा faster है M1 Max chip से और 50% ज्यादा rendering करता है M1 Max chip से यह performance motion and graphic designers के लिए बहुत ही helpful है fourth product Mac Pro इस बार हम को M2 Ultra chip के साथ देखने को मिलेगा जो कि 2 M2 chip को जोड कर बनाई गई है Ultra Fusion R Tractor के आलप की मदद से M2 Ultra की performance M1 Max से double है जिसमें 24 core CPU है जो कि M1 Ultra से better बनाता है M2 Ultra को और इसका 76 core GPU 30% faster है M1 Ultra से 32 core neural engine is 40% faster than M1 Ultra क्या बात है सर क्या बात है सर M2 Ultra की performance को enhance करने के लिए 192 की unified memory दी गई है जो कि 50% ज्यादा है इसकी performance इतनी ज्यादा है कि 22 videos एक साथ चला सकते हो वो भी 8K Pro regulation के साथ और 6 HDR display एक साथ connect कर सकते हो है ना कमाल के product यार जबर्दस थे सब कुछ मतलब एक प्रकार से हम बोल सकते है Apple advanced level पे work कर रहा है वीडियो ज्यादा लंबी ना हो अभी भी कुछ product spending रह गए उसके तो part 2 बनाने की कोशिश करूँगा अगर आप पार टू चाते हो तो कमेंट करके जुरूर बता सकते और आज की इस वीडियो में सबसे अच्छा product कौन सा लगा ये भी जुरूर बता नहीं जो नहीं आए मारे चनल को subscribe कर लें मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में ठीक हैं